दिन भर की सबी बड़ी खबरों के लिए आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही इस बेल आइकन को दबाना ना भूले जिससे आपको मिल सके हमारे हर लेटिस वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले हलो दोस्तो अभी अभी आ रही है आधार काट को लेकर एक बड़ी खबर अब 5 स्टेप्स में घर बैठे ऐसे चेक करें आपका बैंक अकाउंट आधार से लिंक है या नहीं सुप्रिम कोर्ट के फैसले में साफ साफ कहा गया है कि आधार को बैंक अकाउंट से जोड़ना जरूरी नहीं है अकाउंट के केवाईसी के लिए दूसरे दस्तवेजों का इस्तेमाल किया जा सकता है हलाकि आधार को पैन काउंट से लिंक कराना जरूरी है और इसकी आखरी तारिक 31 मार्च है कोर्ट के आदेश से इतर जादातर लोगों ने आधार से अपने बैंक अकाउंट को लिंक कर लिया है साथ ही आज भी बैंक अकाउंट खुलवाने के दोरान ग्राहक अपनी मर्जी से उसे आधार से लिंक करवा रहे है ऐसे में आपके मन में यह भी सवाल उठता होगा क्या आपका अकाउंट आधार से जुड़ा है या नहीं आपको घबराने की कोई जरूरत नहीं है हम आपको तरीका बताने जा रहे हैं जिसकी मदद से घर बैठे इसके जाच भी की जा सकती है और आधार को अकाउंट से लिंक है या नहीं चेक किया जा सकता है सबसे पहले आप UIDAI की अधिकारिक वेबसाइट UIDAI.gov.in पर जाए इस वेबसाइट पर विजिट करने के बाद वेबसाइट खुल जाने के बाद चेक आधार and bank account linking status का option आपको दिखेगा उस पर क्लिक करें यहाँ पर एक page खुलेगा जहां आपको 12 अंको का आधार नमबर डालना होगा उसके बाद आधार नमबर सब्मिट करने के बाद registered mobile नमबर पर आपको one time password मतलब OTP आएगा OTP डालने के बाद login करना है जिसके बाद status आपके सामने होगा अगर account और आधार link हो चुका है तो आपके सामने एक message आएगा Your bank आधार mapping has been done इसका मतलब आपका आधार card और आपका bank account link हो चुका है इस तरह से आप अपना आधार और bank account link कर सकते हैं और जानकारी के लिए बता दे कि आधार को कुछ जगों पर जरूरी कर दिया है मसलन पैन card, ration card, water ID, LPG gas connection से आधार link करवाना अब जरूरी हो चुका है इस खबर में अभी के लिए बस इतना ही वीडियो को like करे और अपने दोस्तों के साथ whatsapp facebook पर share जरूर करे जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है वो हमारे चैनल को subscribe कर ले बेल आइकन को दबाना ना भूले ताकि आपको मिल सके हमारे हर latest वीडियो का notification सबसे पहले धन्यवाद